श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। चौदह जून को योगिनी एकादशी है, तो एकादशी के दिन आप कुछ उपाय करेंगे तो भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। ऐसे खास दिनों में जो उपाय किए जाते हैं तो उनके फल आपको शीघ्र प्राप्त होती है, आपकी मनोकामना शीघ्र पूरी हो जाती है।
Subscribe the channel and press the bell icon.
तो आप ये उपाय करने से ना चूकें। इसमें आपको क्या लेना है, भगवान विष्णु की एक फ़ोटो, प्रतिमा या, या मूर्ति जो आपके घर में हो, अगर नहीं है तो आप बाज़ार से ले आएँ। तो उसके आगे आपको एक कटोरी में हल्दी लेनी है और एक कटोरी में कुमकुम लेनी है और कुमकुम और हल्दी लेके आपको भगवान विष्णु की मूर्ति या फ़ोटो जो आपके मंदिर में है वहाँ आपको जाना है और आपको लेफ़्ट पैर में उनको रोली रखनी है और राइट पैर में आपको हल्दी रखनी है। इससे जो क्या होगा, आपके घर में जो पति पत्नी में मनमुटाव रहता है, ज़्यादा गुस्सा करते हैं पति या छोटी छोटी बातों पे लड़ाई होती है, ये सब शांत हो जाएंगे। तो ये उपाय आप अवश्य करें। दूसरा उपाय करना है आपको एक तांबे के लोटे में शुद्ध जल भरना है, उसमें थोड़ा सा गंगा जल आप डालें और तुलसी के पत्ते आपके पास जो है पहले से तोड़े हुए आप वो उसमें डालें और थोड़ा सा छुआ दें, या आपके पास डंडी है उसकी वो डाल दें और हल्दी आप उसमें एक चुटकी डालें और ये आप अपने मंदिर में रखें और फिर आप पूजा करने के पश्चात ही अपने पूरे घर में छिड़क दें, तो इससे जो नेगेटिव एनर्जी है वो समाप्त हो जाएगी। और ये आप ये पानी थोड़ा सा आप अपने नहाने के जल में मिला लीजिए। इससे जो आपके घर में जिस व्यक्ति का दुर्भाग्य चल रहा है, साथ भाग्य साथ नहीं दे रहा, तो यह उसका सही होने लगेगा, घर में लक्ष्मी आने लगेगी। तो ये आप उपाय अवश्य करें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।